हेलो दोस्तों, मैं हूँ रुचि। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो दोस्तों, बस एक रात बालों में लगा लीजिए, बालों का झड़ना गारंटी से बंद हो जाएगा। सो दोस्तों, हम सबकी चाहत होती है हमारे बाल लंबे, घने, मजबूत रहें। आज मैं आपके साथ 100% इफेक्टिव और आसान सी रेमेडी लेकर आई हूँ। इससे आपका हेयर फॉल भी रुकेगा, आपके बाल सॉफ्ट एंड सिल्की।
तो दोस्तों की रहेंगे।
इसके लिए आपको लेना है यहाँ पे अदरक। किचन में इस्तेमाल होने वाली केवल दो चीज़ें, इसी से हम आज इस कारगर नुस्खे को बनाने वाले हैं। अदरक का रस जब हम अपने बालों में लगाते हैं दोस्तों, इससे हमारे स्कैल्प का ब्लड सर्कुलेशन इन्हेंस होता है। ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होने से हमारे बालों की ग्रोथ होती है, इससे हमारे बाल मजबूत होते हैं, बालों का झड़ना बिल्कुल ही रुक जाता है और बाल बहुत अच्छे और लंबे होते हैं। इसके अलावा अदरक में फैटी एसिड होते हैं। अदरक के रस में भरपूर मात्रा में मैग्नीशियम, फास्फोरस, पोटेशियम और ढेर सारे विटामिन्स होते हैं जो कि हमारे बालों को मजबूत बनाते हैं। हमें यहाँ पे अदरक का जूस चाहिए है। सो चलिए हम यहाँ पे इसे अच्छे से पील कर लें एंड इसके बाद हम इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। अदरक का रस हमारे बालों की लंबाई तो बढ़ाता है, साथ ही साथ हमारे बालों की खुश्की भी दूर करता है। यानी कि अगर आपके बालों में बहुत ज़्यादा डैंड्रफ की समस्या है, उसको भी अदरक का रस दूर करता है। अदरक आपके बालों की लंबाई को तेज़ी से बढ़ाता है। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा तेज़ी से झड़ रहे हैं और या लंबे समय से झड़ते आ रहे हैं तो उसकी भी समस्या को अदरक का रस दूर कर देता है, क्योंकि ये आपके स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन को मूव करता है, फास्ट करता है और साथ ही साथ आपके बालों के जड़ों की सफाई भी करता है। किसी भी तरह का जो डैंड्रफ होता है उसको दूर करता है। सो इस तरीके से यहाँ पे टुकड़े कर लिए हैं। अब चलिए हम इसको यहाँ पे ग्राइंड करके इसका जूस निकाल लेते हैं। सो इस तरीके से अदरक का जूस निकाल लिया है। आप इसे लंबे समय के लिए बना के, यानी कि ज़्यादा क्वांटिटी में भी बना के रख सकते हैं और आप इसे फ्रिज में रखेंगे, बाहर नहीं रखेंगे। अब आपको यहाँ पे ऐड करना है आधा नींबू का रस और इसे भी अदरक के रस के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। नींबू जिसमें कि विटामिन सी होता है भरपूर मात्रा में, ये हमारे बालों को इन्फेक्शन एंड बैक्टीरिया से बचाता है। ये हमारे बालों की नरिशिंग भी करता है, साथ ही साथ डैंड्रफ को दूर करता है। अगर आपके स्कैल्प ऑयली हैं तो उसकी समस्या को भी नींबू दूर करता है। सो आपको इसे लगाना कैसे है, आपको इसे कॉटन से अपने बालों का पार्ट करके यानी कि डिवाइड करके बालों को और उसके बाद स्कैल्प में इसे लगाना है। अपने बालों को लंबा घना बनाने के लिए आपको इसे सप्ताह में दो बार इस्तेमाल करना है। सारी चीज़ें मैंने आपको डिटेल्स में यहाँ पे बता ही दी और आपको ये भी बताया कि इसे अप्लाई कैसे करना है, किस तरीके से करना है। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट इफेक्टिव ये रेमेडी है। ये आपके बालों के झड़ना बिल्कुल बंद कर देगी, कि बालों को बहुत ज़्यादा मजबूत बनाएगी और आपके बालों से अगर आपके दो मुहे बाल हो रहे हैं या फिर आपके बालों में सफ़ेदी दिख रही है, उसकी भी समस्या को ये दूर करेगी, क्योंकि अदरक का रस हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कि हमारे बालों की ग्रोथ के लिए, हमारे बालों के स्कैल्प के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं।
सो चलिए दोस्तों, फिर से मिलते हैं एक और न्यू हेल्दी और इसी तरह की वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखें।